तो न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच में वर्ल्ड कप 2023 का पैंतीसवां मैच होने वाला है और ये मैच 4 नवंबर को सुबह में दस बज के तीस मिनट से बेंगलुरु में चिन्नास्वामी स्टेडियम में ये मैच देखने को मिलेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि चिन्नास्वामी का जो मौसम है वो कैसा होने वाला है। तो मौसम बहुत ख़राब होगा, बारिश होने के काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चांसेस हो सकते हैं, साथ ही साथ टेम्परेचर भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर डाउन आपको मिलेगा। ओवरऑल ओवरकास्ट कंडीशंस के काफ़ी ज़्यादा असर होंगे। तो ऐसे में जो ये पिच काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग मानी जाती है, यहाँ की पिच बल्लेबाजी बहुत अच्छी होती है, तो यहाँ पर बल्लेबाजी उतनी अच्छी देखने को मिलेगी नहीं। ओवरकास्ट कंडीशंस की वजह से फास्ट बॉलर को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बारिश होने की वजह से ह्यूमिडिटी लगभग तिरानवे परसेंट है, तो फास्ट बॉलर के लिए पिच काफ़ी अच्छी होने वाली है। ओवरऑल बात करें यहाँ पर जो टोटल तेरह मैच खेले गए हैं वनडे के पिछले, उसमें से अड़तीस परसेंट टीम ने पहले बल्लेबाजी करके और अड़तीस परसेंट टीमों ने बाद में बल्लेबाजी करके यहाँ पर जीत हासिल करी है। उसके अलावा बात करें तो बाकी के जो अट्ठाईस परसेंट मैच रहे हैं वो बारिश के कारण यहाँ पर रद्द भी हुए हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो पिछला जो दस मैच यहाँ पर खेला गया उसमें इकतालीस विकेट स्पिनर्स को मिला है और छिहत्तर विकेट फास्ट बॉलर। इस पिछले दस मैच में काफ़ी सारे विदर्भ ट्रॉफी के मैच रहे हैं, इंटरनेशनल पचास ओवर के मैच रहे हैं, वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के कुछ मैच खेले गए यहाँ पर, तो वो सारे मैच शामिल हैं। ओवरऑल अगर आप देखो तो फास्ट बॉलर को काफ़ी ज़्यादा मदद मिल रहा है, लेकिन उतना भी ज़्यादा मदद नहीं मिलता है क्योंकि विकेट्स ज़्यादा नहीं गिरते हैं यहाँ पर। सिर्फ छिहत्तर विकेट फास्ट बॉलर को और इकतालीस विकेट स्पिनर्स को मिला। पिच की बात करें बल्लेबाजी के लिए तो हमेशा इसे ये फेवर करती है पिच और तीन सौ के आसपास का स्कोर यहाँ पर लगता ही लगता है, लेकिन इस मैच में मौसम के कारण थोड़ा सा वो स्कोर बोर्ड कम भी हो सकता है। ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। शुरुआत में विकेट्स यहाँ पर गिरने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होंगे और स्विंग अच्छी खासी यहाँ पर देखने को मिलेगी। घास इस पिच पर रहती है, ग्राउंड छोटा है, स्पिनर्स को इसी वजह से कम मदद मिलता है, तो घास होने की वजह से यहाँ पर बॉल काफ़ी अच्छे से बल्ले पर आएगी भी, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर उछाल भी देखने को मिलेगा, बाउंस देखने को मिलेगा। ओवरऑल बात करें तो यहाँ पर एवरेज स्कोर बहुत बढ़िया फर्स्ट इनिंग का नजर आता है जो कि दो सौ चौरासी रनों का, जबकि दो सौ चौवालीस रनों का सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पर देखने को मिलता है और तीन सौ तिरासी रन यहाँ पर बना था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, जो कि हाईएस्ट स्कोर इस ग्राउंड का अब तक का रहा है। लोएस्ट टोटल एक सौ छप्पन रन इस ग्राउंड का देखने को मिला है। तीन सौ उनतीस रन इस ग्राउंड पर आयरलैंड और इंग्लैंड के बीच में बना था, जो चेस हुआ था आयरलैंड दो हज़ार ग्यारह की बात है, ये वर्ल्ड कप की ही बात है। उसके अलावा तीन सौ चौबीस यहाँ पर अब तक डिफेंड किया गया है। तो ये चीज़ें देखने को मिली हैं। ओवरऑल पिछला जो तीन मैच रहा जिसमें दो वर्ल्ड कप के मैच खेले गए हैं और एक ये विदर्भ ट्रॉफी का मैच खेला गया था। तो वर्ल्ड कप के जो दो मैच हुए हैं उसमें ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान वाले मैच में तो ऑस्ट्रेलिया ने पहले बैटिंग करके यहाँ पर डिफेंड किया था, लेकिन दोनों ही इनिंग्स में आप देखो तो तीन सौ सड़सठ और तीन सौ पाँच रन के आसपास स्कोर बने, जबकि लो स्कोरिंग मैच हुआ था श्रीलंका और इंग्लैंड वाला मैच, और उस मैच में श्रीलंका की बॉलिंग कमाल की रही थी, इंग्लैंड की टीम वहां पर ढह गई थी एक सौ छप्पन रनों पर और श्रीलंका ने सिर्फ पच्चीस ओवर में एक सौ साठ बना के मैच को चेस करके विन किया था।
ओवरऑल बात करें दोनों टीमों के पिछले पाँच मैच के परफॉर्मेंस, तो लगातार चार मैच जीतने के बाद लगातार तीन मैचों में टीम को हार मिली है। वैसे अगर तो फिलहाल के लिए जो न्यूजीलैंड की टीम रही है लगातार हार झेलना पड़ा है इसको और थोड़ा सा इसका रिकॉर्ड खराब गया है, लेकिन ठीक ठाक टीम नजर आती वापसी कर सकती है इस मैच में। पाकिस्तान की टीम की बात करें तो इतने सारे हार झेलने के बाद तो बेचारी ये पटरी पर आई किसी तरीके से बांग्लादेश के खिलाफ कोलकाता में, और कहीं न्यूजीलैंड ने इस मैच में हरा दिया तो इसका वर्ल्ड कप सफर यहीं पर खत्म हो जाएगा। उसके अलावा बात कर लेते हैं दोनों टीम के बीच में पिछले जो दस मैच हुए तो यहाँ पर हावी जरूर है पाकिस्तान, चूंकि अभी रिसेंटली मैच दोनों टीमों के बीच में खेला गया था और फिलहाल के लिए मई के महीने में दोनों टीमों के बीच में मैच खेले गए थे। न्यूजीलैंड टीम ने जो पिछला मैच दस मैच हुआ उसमें चार मैच विन किया, पाकिस्तान ने छः मैच विन किया है। वार्म अप मैच दोनों टीम के बीच में हुआ था, न्यूजीलैंड पाँच विकेट से मैच जीता था। उससे पहले दोनों टीम के बीच में सीरीज पाँच मैचों की खेली गई थी, जिसमें सिर्फ एक मैच में न्यूजीलैंड टीम को जीत मिली थी, बाकी के सारे मैच पाकिस्तान ने जिन विन किए थे। और बात कर लेते हैं ये जो रिसेंटली तीन मैच हुआ जिसमें कि चौथा वनडे मैच खेला गया था, उसके अलावा पाँचवां वनडे मैच और तीस ये तीसरा वर्ल्ड कप का वार्म अप मैच हुआ था। तो इसमें कौन से कॉमन प्लेयर रहे जिन्होंने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया। चौथे वनडे की तरफ चलते तीन सौ चौंतीस पाकिस्तान ने वहां पर लगाए लाहौर के ग्राउंड पर, बाबर आजम एक सौ सात, उसके अलावा आगा सलमान ने यहां पर अट्ठावन रन बनाए थे। मैट हेनरी को तीन विकेट मिला था, ईश सोढ़ी एक विकेट लिया था। मैट हेनरी शायद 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 इस मैच में खेलता नजर ना आए, चूंकि वो इंजर्ड हो चुका है पिछले मैच में, आप सबको पता ही है, बॉलिंग बाद में करी नहीं थी। न्यूजीलैंड टीम की बात कर लेते हैं, दो सौ बत्तीस बनाई थी इसने, साठ रन टॉम लेथम और मार्क चैपमैन ने छियालीस रन बनाए थे। उसके अलावा उस्मा मीर को चार विकेट मिला था और मोहम्मद वसीम जूनियर को तीन विकेट मिला था। तीस पाँचवें मैच की तरफ चलते हैं तो दो सौ निन्यानवे न्यूजीलैंड ने बनाया, बिल यंग ने सत्तासी बनाए, टॉम लेथम ने उनसठ। टॉम लेथम पूरे सीरीज में चला था ये। उसके अलावा मार्क चैपमैन भी पूरे सीरीज में चला था, आप सबको पता है। शाहीन अफरीदी ने तीन विकेट लिए थे, उस्मा मीर को दो विकेट मिला था। पाकिस्तान टीम की बात करें तो पाकिस्तान दो सौ बावन बना करके इस मैच में लुढ़क गई थी और इफ्तिकार अहमद ने चौरानवे बनाए थे। उसके अलावा इफ्तिकार के अलावा आगा सलमान ने सत्तावन बनाए, हेनरी सिपली ने तीन विकेट लिया था, रचिन रविंद्र को तीन विकेट मिला था। आगा सलमान उस हर मैच में लगभग चलता हुआ नजर आया था उस टूर्ना सीरीज में। अब बात कर लेते हैं वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले वार्म अप अभ्यास मैच जो खेला गया दोनों टीम के बीच में, पाकिस्तान ने तीन सौ पैंतालीस रन इस स्कोर बोर्ड पर लगाए और ये मैच जो खेला गया था ये फिलहाल के लिए हैदराबाद में खेला गया था। तो मोहम्मद रिजवान ने एक सौ तीन रन बनाए थे, बाबर आजम ने अस्सी रन बनाए थे, मिचेल सेंटनर ने दो विकेट, मैट हेनरी को एक विकेट मिला था। न्यूजीलैंड की टीम तीन सौ छियालीस रन बना सकी थी, रचिन रविंद्र ने सत्तानवे बनाए, मार्क चैपमैन ने पैंसठ बनाया, उस्मा मीर ने दो विकेट लिया, मोहम्मद वसीम जूनियर ने एक विकेट लिया। मार्क चैपमैन पाकिस्तान के खिलाफ हमेशा चलता है, हर मैच में रन बना करके देता है, तो इस पर आप फोकस कर सकते हो। सीरीज में भी ये टॉप स्कोरर रहा था पाकिस्तान के खिलाफ न्यूजीलैंड की टीम की तरफ से। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के पिछले दस मैचों के परफॉर्मेंस की। तो न्यूजीलैंड ने पिछला जो दस मैच खेला उसमें सात मैच विन किए हैं, लेकिन लगातार पिछला तीन मैच हार भी गई है। दो सौ अस्सी का एवरेज स्कोर, तीन सौ तिरासी का हाईएस्ट, एक सौ सड़सठ का लोएस्ट स्कोर नजर आता है। पाकिस्तान की टीम ने पिछले जो 10 मैच खेले उसमें तीन मैच विन किए, दो सौ इक्यासी का एवरेज स्कोर, 345 का हाईएस्ट और एक सौ इक्यानवे का पाकिस्तान की टीम का लोएस्ट स्कोर नजर आता है। जबकि बेंगलुरु में दोनों टीमों के अगर परफॉर्मेंस की बात करें चिन्नास्वामी स्टेडियम में, तो चिन्नास्वामी स्टेडियम में न्यूजीलैंड ने जो टोटल चार मैच खेले एक भी मैच यहाँ पर विन नहीं किया, हार ही मिली है। तो ये तो इसके लिए माइनस पॉइंट यहाँ पर होने वाला पहले से ही। दो सौ चौवालीस एवरेज स्कोर, तीन सौ पंद्रह हाईएस्ट स्कोर, दो सौ छः का लोएस्ट स्कोर नजर आता है। जबकि पाकिस्तान टीम की बात करें तो तीन मैच यहाँ पर खेले, एक मैच में पाकिस्तान को यहाँ पर जीत मिली है बेंगलुरु में, वो भी काफ़ी साल पहले की बात है। उसके अलावा दो सौ इक्यासी का एवरेज स्कोर, तीन सौ पाँच का हाईएस्ट और दो सौ अड़तालीस का लोएस्ट स्कोर नजर आता है। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों में विनिंग परसेंटेज कितना हो सकता है। तो इस मैच को अस्सी परसेंट चांस है कि फिलहाल के लिए न्यूजीलैंड की टीम विन करेगी, जबकि बीस परसेंट चांस है कि पाकिस्तान ये मैच विन कर सकती है। जी हाँ, बहुत बड़ा अंतर दोनों के विनिंग में देखने को मिलेगा, न्यूजीलैंड जरूर वापसी करती नजर आएगी। अब बात कर लेते हैं हमारे टॉप फाइव प्लेयर कौन से होने वाले हैं जो ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग और हेड टू हेड तीनों तरह के कॉन्टेस्ट में हम उनको जगह देंगे। साथ ही साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन भी उनको करते नजर आ सकते हैं। रचिन रविंद्र पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर मिचेल सेंटर, उसके अलावा मोहम्मद रिजवान, शाहीन अफरीदी, डैरली मिचेल, ये पांच प्लेयर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इनमें से आपको मिचेल सेंटर को कैप्टन कर सकते हो इस मैच में और मोहम्मद रिजवान को वाइस कैप्टन कर सकते हो। ये कॉम्बिनेशन आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। दूसरा, शाहीन शाह अफरीदी को वाइस कैप्टन आप कर सकते हो, डैरली मिचेल को कैप्टन कर सकते हो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है। रचिन रविंद्र को भी कैप्टन कर सकते हैं, वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो दोनों ये फिलहाल के लिए फिट बैठ जाएंगे। उसके अलावा बात करें हमारे टॉप फाइव बैट्समैन कौन से हैं, तो रचिन रविंद्र ने सात मैचों में अब तक चार सौ पंद्रह रन बनाए, बहुत कमाल का परफॉर्मेंस, दो सेंचुरी भी ये बंदा लगा चुका है, भारत के खिलाफ भी हाफ सेंचुरी लगाया था। मोहम्मद रिजवान भी एक सेंचुरी लगा चुके हैं अभी तक सात मैचों में तीन सौ उनसठ रन बनाए। डैडली मिचेल ने छः मैच में तीन सौ छियालीस बनाया, अब्दुल्ला शफीक ने छः मैच में तीन सौ बत्तीस, उसके अलावा डेवन कॉनवे ने सात मैच में दो सौ उन्यासी रन बनाए हैं। <clears throat> डैडली मिचेल का भी फॉर्म काफ़ी अच्छा देखने को मिला है, वैसे पहले मैच में सेंचुरी आई थी, उसके पहले मैच में नहीं बाद में आई थी सेंचुरी। वैसे मोस्ट टॉप फाइव बॉलर की बात कर लेते हैं तो बॉलर में थोड़ा सा यहाँ पर ये मिस्टेक हो गया, इस पर आपको ध्यान नहीं देना है। फिलहाल के लिए ये बॉलर है टॉप फाइव। और शाहीन शाह अफरीदी ने सात मैचों में सोलह विकेट लिया है, मिचेल सेंटर ने सात मैच में चौदह विकेट लिया, हारिस राउफ ने सात मैच में बारह, ट्रेंट बोल्ट ने सात मैच में दस, ग्लेन फिलिप्स ने सात मैच में छः विकेट लिए हैं और ग्लेन फिलिप्स काम आ गया है फिलहाल के लिए टीम के लिए पार्ट टाइम बॉलिंग करता हुआ नजर आया। पिछले मैच में तो विकेट नहीं लिए थे, तो इन पर आपको फोकस करना है। उसके अलावा दोनों टीमों के स्क्वाड आप यहाँ पर देख सकते हैं। केन विलियमसन भाई साहब तो खेलते नजर नहीं आएंगे, टॉम लेथम ही यहाँ पर कैप्टनसी करेंगे और ये इनका फिलहाल के लिए बहुत ही ज़बरदस्त ऑलराउंडर होने वाले हैं। चार के चारों ऑलराउंडर्स खेलते नजर आएंगे। वैसे मैट हेनरी के खेलने पर थोड़ा सा सस्पेंस है चूंकि चोट लगी हुई है, तो यहाँ पर काइल जेमिनसन इनके साथ ट्रेवल कर रहे हैं, तो काइल जेमिनसन हो सकता है मैच में टीम में स्क्वाड में शामिल कर लिए जाए। उसके अलावा पाकिस्तान टीम की बात करें तो पाकिस्तान की टीम थोड़ी सी बिखरी बिखरी जरूर नजर आती है। पिछले मैच में जरूर विन किया था इन्होंने एक तरफा तरीके से। स्क्वाड आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं वीडियो पॉज करके। और विकेट कीपर के तौर पर बात करें तो रिजवान सबसे बेस्ट होने वाले हैं। डेवन कॉनवे को भी आप ट्राई कर सकते हो, वो भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। डैरिल मिचेल बेहतरीन हो रखे हैं। अब्दुल्ला शफीक भी पाकिस्तान की तरफ से बहुत बेहतरीन प्लेयर ये नजर आता है, दूसरा टॉप स्कोरर। बाबर आजम ने इस ग्राउंड पर हाफ सेंचुरी लगाई हुई है और इसको ट्राई आप कर सकते हो। वैसे अगर देखा जाए तो फिलहाल के लिए रचिन रविंद्र बहुत इंपॉर्टेंट है बल्लेबाजी में। ग्लेन फिलिप्स ने भी बल्लेबाजी कमाल की करी है पिछले मैच में भी और गेंदबाजी भी एक मैच में अच्छा करके दिखाया था। रचिन रविंद्र का गेंदबाजी में उतना अच्छा फॉर्म है नहीं और इस पिच पर भी गेंदबाजी में ज़्यादा मदद रचिन रविंद्र को मिलेगा नहीं, पूरे ओवर बॉलिंग भी नहीं करते नजर आएंगे। इफ्तिकार अहमद जरूर यहाँ पर बॉलिंग कर सकता है। उसके अलावा शादाब खान का फॉर्म भी ठीक ठाक नजर आता है, देखने को मिल रहा है और इफ्तिकार ने पिछले मैच में एक विकेट भी निकाले थे। बॉलिंग में शाहीन शाह अफरीदी को आप ट्राई कर सकते हो, बहुत ज़बरदस्त है। पिछले मैच में इसी ग्राउंड पर इन्होंने विकेट लिया था, चार विकेट, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करते नजर आए थे। मोहम्मद वसीम जूनियर को भी आप टीम में ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद वसीम जूनियर न्यूजीलैंड के खिलाफ बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं, अगर इनको मौका मिलता है फिर से तो इनको टीम में आप कर सकते हो। उसके अलावा ट्रेंट बोल्ट को टीम में कर लेना। लॉकी फर्ग्यूसन का खेलने पर सस्पेंस है, चूंकि ये भी इंजर्ड हो चुके हैं, मैट हेनरी इंजर्ड हो चुके हैं, तो न्यूजीलैंड के साथ थोड़ी सी समस्या है। ऐसे में बहुत ही टॉप क्वालिटी का इनके पास प्लेयर है काइल जेमिनसन, तो काइल जेमिनसन को ये टीम में शामिल कर सकते हैं। टीम सऊदी वैसे वापसी कर चुके हैं और अच्छी वापसी टीम सऊदी ने भी करी है, बढ़िया बॉलिंग करते नजर आए हैं। अब हमारी जो हेड टू हेड की टीम है इस मैच की, वो मैं यहाँ पर दे दे रहा हूँ। इस हेड टू हेड की टीम को आपको एडिट करके अपनी टीम में लगाना है, बहुत बढ़िया विनिंग होगी आपकी निश्चित रूप से। साथ ही साथ हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, जबकि मैच होगा उस समय मैं आपको प्रेजेंट का जो pitch report होगा वो सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करेंगे। स्मॉल लीग और जीएल की टीम भी वहीं पर आपको प्रोवाइड करेंगे, साथ ही साथ सारे इन्फॉर्मेशन वहां आपको मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, उससे ज़्यादा जरूरी है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। और thank you so much video देखने के लिए।